एक और ऐसा राष्ट्र जिसका समाज हजार वर्षों से अपने अस्तित्व का युद्ध लड़ रहा है और विश्व की कई नस्लें उसकी समाप्ति का। दूसरी ओर ऐसा राष्ट्र जिसे आधिकारिक रूप से राष्ट्र कहना भी संदेहास्पद है। और तीसरी ओर शत्रु पड़ोसी अरब देश जो अपने धर्म और कथित रूप से अपने सम्मान का युद्ध लड़ रहे हैं।
इसराइल ने इस समय फिलिस्तीन में मोर्चा खोला हुआ है। जेनिन के भीतर घुसकर आतंकियों का संहार हो रहा है, परंतु ये घटनाएं 2021 में भी बड़े रूप में हुई थी और ये घटनाएं हर कुछ समय में बड़े रूप में होती रहती हैं।
We are striking uh, the terrorism hub with a great strength.
क्या है इन घटनाओं के पीछे का छुपा हुआ इतिहास? क्यों अरब देश इजराइल के रक्त के प्यासे? कैसे इजराइल दर्जन अरब देशों से अकेला भिड़कर भी विजित योद्धा के रूप में निकलता है? और इतिहास में क्या हुआ होता है जो एक नस्ल एक चट्टान बन जाती है? देखेंगे आज the red files के इस विध्वंसक प्रकरण में। हमारा समर्पण आकर्षक है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। 2 जुलाई 2023 को इसराइल की सेना फिलिस्तीन के जेनिन क्षेत्र में घुस गई। एयर स्ट्राइक्स भी की गई इस क्षेत्र में। इसराइल के अनुसार ये एक काउंटर टेरर ऑपरेशन था। 12 फिलिस्तीनी इसमें मारे गए, जिसमें से कई मिलिटेंट्स थे। एयर स्ट्राइक्स हुई तो बहुत से फिलिस्तीनियों को अपना घर छोड़कर भागना पड़ा और इसे पिछले 20 सालों का सबसे बड़ा आक्रमण माना जा रहा है इसराइल की ओर से। इस आक्रमण का स्तर और साइज बेहद बड़ा था और यह वेस्ट बैंक के क्षेत्र में किया गया था। एक पत्रकार अहमद इराकी ने इसे गाजाफिकेशन ऑफ वेस्ट बैंक कहा। इसराइल के अनुसार वो आतंक के विरुद्ध लड़ रहा है और फिलिस्तीनियों के अनुसार वो विस्तारवाद के विरुद्ध। यूनाइटेड नेशंस इसराइल और आतंक दोनों की निंदा कर चुका है। इससे पहले 2021 में भी इसराइल और फिलिस्तीन के मध्य भयंकर विवाद हुआ था, जब इसराइल ने अल अक्सा मस्जिद में घुसकर लाउड स्पीकर के तार काट दिए थे और उसके बाद स्ट्रेयर्ड प्लाजा को बंद कर दिया था, जो फिलिस्तीनियों का टूरिस्ट पॉइंट था। इसके बाद भयंकर दंगे हुए, टेरर एक्टिविटीज हुई और इसराइल ने इसके उत्तर में गाजा पट्टी पर बमबारी कर दी, जिसमें अल जजीरा की ऑफिस बिल्डिंग तक गिरा दी गई। परंतु ये वर्तमान में चल रही बातें हैं। ये बातें यहां तक पहुंची कैसे? कैसे दोनों देश एक दूसरे के खून के प्यासे बन गए? 1948 में इसराइल की स्थापना हुई थी यूनाइटेड नेशंस के वोटिंग के माध्यम से। अरब देशों को स्वीकार नहीं हुआ कि उनके मध्य एक यहूदी देश बस जाएगा। तब से लेकर आज तक कदाचित कोई दिन शांति से भरा गया होगा। इस अशांति के पीछे एक इतिहास है जिसका आरंभ होता है आज से 3000 वर्ष पूर्व से। क्या हुआ था उस इतिहास में, आगे देखते हैं।
भूगोल बदलने से इतिहास नहीं बदला करते। आज जो इसराइल अपने क्षेत्र की रक्षा के लिए अति उग्र रूप धरकर बैठा है और सभी पड़ोसी देशों की आंखों का कांटा है। लगभग साढ़े तीन हजार वर्ष पूर्व इसी क्षेत्र में इसराइल का राज्य हुआ करता था, एक हज़ार सैंतालीस से नौ सौ तीस ईसा पूर्व तक, जिसके मानचित्र को देखकर प्रतीत होता है कि वो आज के इसराइल से कहीं बड़ा था। यरूशलेम का पहला टेम्पल इसी समय में बना था। ये यहूदियों का पवित्रतम स्थल था।
ये इजराइल का राज्य आक्रमणों से नहीं बच पाया। पाँच सौ छियासी बीसी में बेबीलोनियंस ने आक्रमण किया और इस पवित्र मंदिर को तोड़ दिया। इस समय यहूदियों का प्रथम पलायन हुआ इजराइल के अंदर से। ये स्थिति तब सुधरी जब एक पर्शियन राजा ने बेबीलोनियंस को हरा दिया और यहूदियों को अपना मंदिर दोबारा बनाने दिया।
यहूदियों की स्थिति दयनीय हुई रोमन साम्राज्य के मध्य में, परंतु रोमन साम्राज्य के आगमन पर स्थिति दयनीय नहीं थी। तिरपन ईसा पूर्व में रोमन साम्राज्य जूलियस सीजर ने यहूदी धर्म को अधिकृत रूप से धर्म की मान्यता दे दी थी और 40 ईसा पूर्व में रोमन संसद ने इस क्षेत्र को यहूदियों को चलाने के लिए दे दिया था, यानी यहूदी कार्य चलाएंगे परंतु राज रोमन्स का होगा।
बात दोबारा बिगड़ी ईसा मसीह की घटनाओं के पश्चात, जब उस समय की यहूदी धर्म सत्ता ने उनको बर्बरता से सली पर टांग दिया और क्राइस्ट के अनुयायियों में एक घृणा का माहौल भर गया यहूदी समाज के प्रति। ईसा के 70 वर्ष बाद सन 70 में टाइटस नाम के एक रोमन राजा ने यहूदी मंदिर को फिर से तोड़ दिया और यरूशलेम को बर्बाद कर दिया और अगले 60 वर्षों तक यहूदियों को उस पूरे क्षेत्र में नरसंहार और पलायन झेलना पड़ा। सन 135 तक यहूदी पुराने इज़राइल को पूर्णतः छोड़ चुके थे, जो रोमन साम्राज्य के अंतर्गत था, और उस क्षेत्र का नया नाम था फिलिस्तीन।
उस समय निष्कासित हुए यहूदी विश्व के भिन्न भिन्न क्षेत्रों में जा बसे, परंतु समय उनका संहार नहीं रोक पाया। रोमन साम्राज्य ने ईसाई धर्म अपना लिया और भविष्य में प्रजा ने भी। ईसाई प्रजा के भीतर यहूदियों के प्रति जो भाव थे वो समय के साथ उग्र रूप में फटते रहे। आधुनिक समय में इस विप्लव का क्या स्वरूप था वो आगे देखते हैं। इसराइल जो आज है वो बनने की यात्रा इतिहास के अनेक पन्ने पलटवा देती है, परंतु मूलतः 19वीं सदी के मध्य में यूरोप की कुछ घटनाएं आधुनिक इसराइल की निर्माता कही जा सकती हैं। 1830 से 1890 के दशकों में यहूदियों का यूरोप के भिन्न-भिन्न क्षेत्रों में संहार हुआ बड़ी छोटी मात्रा में, जिसके उदाहरण आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं। जब यहूदियों को यूरोप में चिन्हित करके मारा जाने लगा तो उनका एक आंदोलन आरंभ हुआ जिसे ज़ायनिज्म कहा जाता है। आंदोलन की मांग थी यहूदियों के लिए एक सुरक्षित क्षेत्र, जो कि यहूदियों के अनुसार प्रॉमिस्ड लैंड ही हो सकता था। आंदोलन का लक्ष्य था कि यहूदी उस क्षेत्र में पलायन आरंभ करें जहां यरूशलेम है, उनका प्रॉमिस्ड लैंड। इस कार्य में दो व्यक्तियों की भूमिका प्रमुख है। पहले एलाइजर बेन यहूदा, जो 1881 में आज के इजराइल के क्षेत्र में पहुंचे थे। इन्हीं के नेतृत्व में यहूदियों का पहला आलिया आरंभ हुआ, और 1881 से 1903 तक लगभग पच्चीस हजार, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड यहूदी आज के इसराइल में पलायन कर गए, जो उस समय केवल अरब क्षेत्र था। दूसरे व्यक्ति थे थियोदार हार्जी, जिन्होंने अठारह सौ छियानवे में पुस्तक लिखी द जूइश स्टेट और अठारह सौ सत्तानवे में एक वर्ल्ड जूइश कॉन्फ्रेंस बनाई, जिसमें वैश्विक स्तर पर यहूदियों ने भाग लिया। आज के इसराइल का नेशनल एंथम इन्होंने ही अठारह सौ सत्तानवे में चुना था। क्या प्रभाव हुआ इस सब का? 1904 से 1914 तक दूसरा आलिया हुआ, जिसमें लगभग चालीस हजार, फोर्टी थाउजेंड यहूदी आज के इसराइल वाले क्षेत्र में पलायन कर गए। इन्हीं लोगों ने तेल अवीव नाम का नगर बसाया। पर इसके पश्चात प्रथम विश्व युद्ध आरंभ हुआ और जायनिस्ट यहूदियों ने इंग्लैंड से एक पृथक देश के लिए समर्थन मांगना आरंभ कर दिया। इसका क्या प्रभाव हुआ? 1917, 1917 में वेलफोर घोषणा की गई इंग्लैंड के द्वारा एक लेटर के माध्यम से, जिसमें लिखा गया कि हम इस बात से सहमत हैं कि फिलिस्तीन के क्षेत्र में यहूदियों के लिए एक राष्ट्रीय घर बने, बिना वहां रह रहे लोगों के जीवन को बाधित किए हुए। 1918 में ऑटोमन साम्राज्य इंग्लैंड से युद्ध हार गया और यरूशलेम का क्षेत्र अंग्रेजों के नीचे आ गया। 1922 में लीग ऑफ नेशंस बनी, जिसमें एक प्रस्ताव पारित करके इंग्लैंड को यह अधिकार दिया गया कि जो फिलिस्तीन का क्षेत्र है उस पर वो राज करे और वहां यहूदियों का कुछ प्रबंध करे। और इन सब बातों से दंगे आरंभ हो गए यहूदियों और अरबियों के मध्य, और हगनाह नाम का एक यहूदी मिलिट्री संगठन बन गया। और इसी सब के बीच तीसरा, चौथा और पांचवां आलिया हुआ यहूदियों का 1920 से 1930 के दशक के मध्य में, जिसमें लगभग साढ़े तीन लाख यहूदी पलायन कर गए उस क्षेत्र में जहां आज इजराइल है। और इन सारे पलायनों से यहूदियों की संख्या उस क्षेत्र में अरबियों को टक्कर देने लगी, जिससे अरबियों में असंतोष बढ़ा। 1936 से उन्नीस सौ उनतालीस तक अरब और यहूदियों में भीषण संघर्ष हुआ। हजारों अरबी यहूदी ब्रिटिश मारे गए और तब जाकर उन्नीस सौ उनतालीस में ब्रिटेन एक श्वेत पत्र लेकर आया और यहूदियों के आगमन पर अवरोध लगाया, पर पलायन अनाधिकृत रूप से चलता रहा। इसके पश्चात द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ और इसमें यहूदियों ने ब्रिटेन का साथ दिया और अरबियों ने जर्मनी का। द्वितीय विश्व युद्ध इंग्लैंड और उसके साथियों ने जीत लिया। केवल यूएसएसआर के सेना में दो लाख यहूदियों ने अपना बलिदान दे दिया था इस विजय के लिए, और युद्ध के पश्चात यहूदियों को इस विजय का लाभ हुआ। उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस तक इस क्षेत्र में लगभग गृह युद्ध की स्थिति थी। इंग्लैंड का प्रयास था कि अरब और यहूदियों में कुछ समझौता हो जाए, पर वो हुआ नहीं, क्योंकि यहूदी पृथक देश से कम कुछ नहीं चाहते थे और अरबी यहूदी देश के विरुद्ध थे। जब ऐसी स्थिति हुई तो फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटेन ने यूनाइटेड नेशंस को यह मामला सौंप दिया, यह कहते हुए कि 15 मई 1948 तक हम इस क्षेत्र को छोड़ देंगे। उनतीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को यूनाइटेड नेशंस एक रेजोल्यूशन पास करता है कि इस पूरे क्षेत्र में एक यहूदी राज्य बनेगा और एक फिलिस्तीन राज्य बनेगा और यरूशलेम यूनाइटेड नेशंस के नीचे रहेगी। इस रेजोल्यूशन से पहले स्क्रीन पर दिख रहे मानचित्र में केवल सफेद डॉट्स यहूदी सेटलमेंट्स थे। यूएन रेजोल्यूशन के पश्चात ये मानचित्र कुछ ऐसा हो गया, सफेद भाग इसराइल और हरा भाग फिलिस्तीन। 14 मई 1948 को इसराइल राष्ट्र की घोषणा कर दी गई और इस घोषणा के होते ही अमेरिका और रूस ने इसराइल को मान्यता प्रदान कर दी और इस प्रकार इसराइल एक देश बना, एक नया छोटा सा देश। परंतु 1948 से 2023 तक की राह इस छोटे से देश के लिए भीषण शक्ति बनने की थी। कैसे एक छोटा सा यहूदी देश दर्जन इस्लामिक देशों से लोहा लेने लगा, वो आगे देखते हैं। कुछ देश अग्नि की लपटों के मध्य में जन्म लेते हैं, इसराइल उनमें से एक है। जिस दिन इसराइल बनने की घोषणा हुई उसी दिन से इसराइल और अरब देशों के मध्य एक युद्ध आरंभ हुआ। Egypt, Jordan, Syria, Iraq, Saudi एक ओर और इसराइल दूसरी ओर। एक वर्ष चले इस युद्ध में इसराइल ने अरब देशों को धूल चटा दी।
4 p.m., Rothschild Boulevard, David Ben Gurion officially declaring Israel an independent state. The Jews finally have a home.
युद्ध केवल नाम के लिए नहीं जीता गया था। यूएन ने जो मानचित्र उकेरा था वो इजराइल अब बदल रहा था। युद्ध के दंड के रूप में फिलिस्तीन का क्षेत्र निकलकर गाजा पट्टी बनी और वेस्ट बैंक से आधा यरूशलेम इजराइल के पास चला गया। परंतु अरब देशों के घावों पर नमक तब गिरा जब मई उन्नीस सौ उनचास में इजराइल यूनाइटेड नेशंस का सदस्य बन गया और बाकी देशों ने भी उसे मान्यता देनी प्रारंभ कर दी।
The United Nations General Assembly, which helped to create the State of Israel, now elects her a member nation.
इस सब के मध्य इसराइल अपनी अर्थव्यवस्था और जनमानस के जीवन पर कार्य कर रहा था, जिससे बहुत शीघ्र वो विकसित देशों की श्रेणी में आ गया। और जो यहूदी जनसंख्या उन्नीस सौ सैंतालीस में केवल सात लाख थी, वो उन्नीस सौ अट्ठावन तक बीस लाख पार कर गई। अरब देशों के लिए यह घाव एक शूल की तरह था और इस शूल को निकालने का प्रयास उन्नीस सौ छप्पन में किया गया।
After weeks of stalemate, the Suez Crisis bursts dramatically into the news again, for Israel has invaded Egypt.
1956 में इजिप्ट ने स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण करके उसे अपने नियंत्रण में ले लिया, जहां से यूरोप और एशिया का व्यापार होता था। सऊदी अरब ने लाल सागर में अपनी चौधराहट दिखाई। इजराइल के व्यापार के मार्ग बंद हो चुके थे। इसका उत्तर इजराइल ने इजिप्ट के एक बड़े भूभाग को अपने वश में करके दिया, जिसे सिनाई क्षेत्र कहा जाता है। यह क्षेत्र तब छोड़ा गया जब स्वेज नहर और लाल सागर खुल गए।
At last, without warning, Israel strikes. General Moshe Dayan, one-eyed commander-in-chief, orders the tanks into action. Israeli forces sweep across the frontier into the Egyptian desert, while Premier Ben Gurion declares general mobilization. Within hours, the leading Israeli columns are driving towards the canal.
उन्नीस सौ सड़सठ में पुनः छह दिन का युद्ध हुआ, जिसमें Egypt, Jordan, Syria, Iraq, Lebanon ने मिलकर इसराइल पर चढ़ाई कर दी। स्वेज नहर पुनः बंद कर दी गई और छह दिवस तक चले युद्ध में इसराइल ने सभी अरब देशों को पुनः हरा दिया और इजिप्ट के सिनाई पेनिनसुला को पुनः अपने वश में कर लिया और वेस्ट बैंक पर भी। वेस्ट बैंक अब ऐसा दिखने लगा था।
Only six days of Fighting, it achieved total victory, defeating the armies of Egypt, Jordan, and Syria.
जब अरब देशों को युद्ध में विजय ना मिली तो योजनाएं बदलने लगी। फिलिस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई। उन्नीस सौ बहत्तर में अरब देशों के एक गोरिल्ला संगठन ने जर्मनी में ओलंपिक प्रतिभागी इसराइल के ग्यारह लोगों की हत्या कर दी, जिसका बदला लिया गया इसराइल के द्वारा रैथ ऑफ गॉड ऑपरेशन से।
इसके पश्चात फिर युद्ध हुआ 1973 में। इजिप्ट और सीरिया साथ थे। पिछले युद्ध में खोई भूमि वापस लेने के लिए इसराइल से दोनों भिड़ गए थे। रूस अरब देशों का साथ दे रहा था और इसराइल के साथ था अमेरिका। इसराइल ने न केवल युद्ध जीता परंतु इजिप्ट और सीरिया दोनों की भूमि कब्जा ली। इजिप्ट में वो स्वेज नहर के पास तक चला गया और सीरिया में गोलान हाइट्स के पास।
צה"ל שידורי צבא הגנה לישראל. דובר צה"ל מודיע כי היום, סמוך לשעה שתיים בצהריים, פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן.
जब युद्ध से बात ना बनी तो शांति के प्रयास हुए। 1977 में इजिप्ट के पीएम अनवर अल सदात इसराइल आए। वहां संसद में भाषण दिया और इसराइल को एक देश के रूप में मान्यता दे दी गई, जिसके बदले इसराइल ने सिनाई पेनिनसुला में अपना आधिपत्य छोड़ दिया। दोनों देशों के नेताओं को नोबेल शांति पुरस्कार मिला, परंतु 1981 में इजिप्ट के नेता को इस शांति का ऋण अपनी हत्या से चुकाना पड़ा।
इसके पश्चात खुले युद्ध नहीं हुए, इसके पश्चात आतंकवाद हुआ और उसका इसराइल द्वारा प्रतिकार हुआ। संधि और शांति की प्रक्रिया को राजनीति के जूतों के तले रौंदा गया। आज चल रहे नए विवादों ने कैसे जन्म लिया, वो आगे देखते हैं। इतने युद्ध होने के पश्चात उन्नीस सौ बयानवे में शांति के प्रयास आरंभ हुए। उन्नीस सौ तिरानवे में ऑस्लो अकॉर्ड हुआ। इसराइल ने पीएलओ और पीएलओ ने इसराइल को मान्यता दे दी और पीएलओ को अधिकार दिया गया कि गाजा और वेस्ट बैंक के क्षेत्र में वो अपना शासन स्वायत्त होकर चलाए। उन्नीस सौ चौरानवे में जॉर्डन ने भी इसराइल को मान्यता दे दी। इसराइल द्वारा शांति के प्रयास हो रहे थे तो शांति के लिए प्रयासरत इसराइल के प्रधानमंत्री की हत्या कर दी गई। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में पुनः इसराइल के प्रधानमंत्री, पीएलओ के यासिर अराफात और प्रधानमंत्री क्लिंटन साथ बैठे, जिसमें इसराइल ने स्वायत्त फिलिस्तीन राष्ट्र के लिए समर्थन तक दे दिया था, परंतु रातों रात स्थिति बदल गई और शांति फिर से नहीं हो पाई। प्रयासों और युद्धों के पश्चात आज कोई अरब देश इसराइल पर युद्ध नहीं छेड़ता। हाँ, आतंकवाद अवश्य होता है हमास के रूप में और इसराइल उसको उत्तर देता है जनीन में घुसकर, अल जजीरा के कार्यालयों को उड़ाकर। इसराइल की अरब देशों के मध्य सबसे बड़ा योद्धा बनने की यात्रा शरणार्थी के रूप में आरंभ हुई थी, परंतु यह यात्रा प्रमाणित करती है कि यदि कोई नस्ल ठान ले तो कुछ भी असंभव नहीं। कदाचित भारत को इसराइल से बहुत कुछ सीखना चाहिए। कैसा लगा ये वीडियो हमें बताएं, शेयर करें और ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि ये रेड फाइल अच्छी लगी तो स्क्रीन पर दिख रही दूसरी रेड फाइल और अच्छी लगेगी, अवश्य देखें उसे भी। अगले सप्ताह पुनः मिलते हैं रेड फाइल्स के एक और विनाशक प्रकरण में।